नमस्का दूस्तों प्यल्टिक्स में आपका भर्भर स्वागत है दूस्तों आज के इस क्लास में यूपीटर प्रसी वीडियो रिग्जम्द हो जारते इसके लिए समान चानकारी के चेप्टर वाइज कोईसेंस की क्लास को लिकरा हूँ और इस क्लास के अंतरगत हम लोग भा आपने अभी तक नहीं देखा है तो आप लोग इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा वहाँ पे जाके आप लोग देख सकते हैं दोस्तों आए शुरू करते हैं आज के इस क्लास के कुश्चन नमर 101 से उतरप्रदेश का त्रिवेंडी संगम निम लिख त्रिवेंडी संगम के नाम से भी संबोधित किया जाता है त्रिवेंडी संगम गंगा यमुन सरस्वती नदियों का मिलन इस्थाल है पूरे विसो भर में प्रसिद्ध है जहां पर प्रतिवर्स मांग के महिने में मांग मेला आउजित करता है तो आप लोग ध्यान दखिए कामेंग धन सिरी मानस तिस्ता नदी का नाम क्या है तो राइट आंसर आपको बताना है तो राइट आंसर हो जाएगा उप्शन सी ब्रह्म पुत्रिष का सही जवाब बनेगा दूस्तों अगला कोशन कोशन नमबर 103 है निम लिखित में से किस नदी का समागम अरब सागर में है तो राइट जवाब हो जाएगा उप्शन ए नर्मदा नदी का नर्मदा नदी की लंबाई 1312 किलोमेटर है या विध्यांचल परवस सेंडियों में इस्थित अमर कंटक नामे की स्थान से निकलती है इस नदी का समागम का मोहना कमबाद की खाड़ी आरब शागर में है या पर्ष्चम दिशा की ओर बहने वाली सबसे लंबी नदी है क्रिशन नदी परश्चम घाट की महा बलूसर परवस सरिकलती है इसकी लंबाई 1401 किलोमेटर है या दक्षुन पूर्व में भायती हुई बंगाल की खाड़ी में आकर गिरती है आने नदी परश्चम दिशा क्यों बहती है यह दक्षुन भारत की दूसरी सबसे लंबी नदी है दोस्तों कोशन नमबर 105 है भारत की तीन महात्मोर नदियों का सुरोत हिमाले इस्तित्मान सुरोवर छिलके निकठे बताईए है कौन सी नदी कौन सी नदियां है दोस्तों तो राइट जवाप हो जाएगा कोशन नमबर 107 है नदी के प्रोहकुम आपने के लिए निम्न मेंसे किसका उप्यूग होता है तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों है हापे ऑप्सन भी क्यूसेक नदी के प्रोहकुम आपने के लिए क्यूसेक मेटर का प्यूग किया जाता है कोशन नमबर 108 है दोस्तों पर गोदावरी नदी महाराष्ट के किस जिले में पर्ष्चमी घाट की धलानों से निकलती है तो राइट अंसर अपसंती हो जाएगा नासिक गोदावरी नदी प्रायदी भारत की सबसे बड़ी नदी है दोस्तों जिसकी लंबाई 1465 किलोमीटर है या महाराष्ट के नासिक त्रमबकेश और नामक पहाड़ी से निकलती है अगला कोशन कोशन नमबर 109 है नदी घाटी परियोजना से समंधित निम लिखित में से किस नदी को बिहार का सो कहा जाता है तो यहाँ पर इस कोशन का राइट अंसर बनेगा दूस्तों और संदी कोशी यहाँ पर सही जाब हो जाएगा दूस्तों कोशी नदी अगला कोशन कोशन नमबर 110 है पोंग बांध किस राज्य में ब्यास नदी पर बनाए गया है तो राइट जाब हो जाएगा अपसने हिमांचल प्रदेश पोंग बांध हिमांचल प्रदेश में ब्या दुलहस्ती पर्योजना जमू और कस्मीर के किस्त वाड़ा जिले में चिनाम नदी पर इस्तित है। उकाई बांध भारत के निमलिकित में से किस राज में है या उस राज का दूसरा सबसे बड़ा पांध है। इस सित है। तुराइट जवाब हो जाएगा उप्शन भी तिरुचिरा पली इसका सई जवाब बनेगा दूसरों। अगला कोशन, कोशन नमबर 115 है। भाकडा बांध किस नदी पर बना हुआ है। तुराइट जवाब हो जाएगा उप्शन सी 17 जनदी पर बना हुआ है। भाकडा बांध हिमांचल प्रेज के बिलासपुर जिले में 17 नजी पर बनाएगे है। अगला कोशन, कोशन नमबर 116 है। भारत में सबसे लंबा बांध कौन सा है। तुराइट जवाब हो जागा उप्शन सी हीराकुंड। भारत का सबसे लंबा बांध हीराकुंड बांध है। जिसका निर्माड वर्स 1948 में ओडिसा के संबर पुर जिले में महानदी पर किया गया था। और इसकी लंबाई 4.8 किलो मीठर है दोस्तों। अगला कोशन, कोशन नमबर 117। कुडन कुलम पर्योजना किस राज में सिथ है। कुडन कुलम पर्योजना तमिलनाड में सिथ है। यह एक नाविकी पर्योजना है जिसकी शुर्वात वर्स 2001 में की गई इसे पूर 2013 में किया गया था। अगला कोशन, कोशन नमबर 118 है। स्री सालम बांध किस नदी पर बना गया है। तो राइट अंसर हो जाएगा ऑप्सन भी कृष्णा नदी पर। स्री सालम बांध कृष्णा नदी पर। अगला कोशन, कोशन नमबर 120 है। चमेरा बांध किस नदी पर बनाएगे है दूस्तों आपको बताना है तो राइट जाब बनेगा ऑप्सन भी रावी नदी पर बनाएगे है। अगला कोशन, कोशन नमबर 121 है, भारत के किस राज्य में सबसे जादा बांध है आपको बताना है दूस्तों, तो राइट अंसर हो जाएगा उप्सन भी महाराष्ट में, महाराष्ट में 1800 से जादा बांध है जो भारत के अन्य राज्यों के तुला में जादा है, बांधो अगला कोशन, कोशन नमबर 123 है, कोशन नमबर 123, गंडक सिचाई पर्योजना किस प्रदेशों का एक सउप्त प्रयास है, जवाब अप्सन भी हो जाएगा उत्तर प्रदेशों बिहार, इसका राइट आंसर बनेगा, कोशन नमबर 122 है भारत में कुल सिचाई का 45 परसंट हो घरेलू पानी का, किते परसंट भूब जल रिजर्व से आता है, तो यहाँ पर दोस्तों इस कोशन का राइट अंसर हो जाएगा, 80 परसंट, अगला कोशन, कोशन नमबर 125 है जलवायू से समंदित, भारत की जलवायू को, जलवायू कहा जाता है, आपको बताना है दोस्तों तो यहाँ पर इस कोशन का राइट अंसर हो जाएगा, ऑप्सन C, मान सूनी जलवायू कहा जाता है दोस्तों, आप लोग धाना कियेगा, अगला कोशन, कोशन नमबर 126 है, गिरिसम काल में उतरी मैदान में बहने वाली पावन कहलाती है, तो राइट अंसर यहाँ पर हो जा के कारण भारती उप महादीप में मद एसिया की तुला में अपिच्छा करत हल्की शर्दियां होती है, तो राइट अंसर अप्सन C हो जाएगा, हिमाले, हिमाले मद एसिया से आने वाली ठंडी हवाओं को भारती महादीप में प्रेश करने से रोखता है, इन परवतों के का करन ही भारती उप महादीप मद एसिया की तुला में अपिच्छा करत हल्की सर्दियां अनभौ करता है, कोशन नमबर अगला है 129, भारत का निमलिकित में से कौन सा इस्थान आति विसम प्रकार की जल्वाई का अनभौ करता है, तो राइट अंसर अप्सन C हो जाएगा, द देली इसका राइट आंसर है दोस्तों, कोशन नमबर 130, सर्दियों के मौसम के दौरान उत्तर पूर्वी देश पर हावी रहती है, वे भूम से समंदर की और बहती हैं और इसलिए देश की अधिकांस भाग के लिए यहां एक शुष्क मौसम है, तो यहां पर राइट आंसर अगला कोशन, कोशन नमबर 131 है दोस्तों, कोशन नमबर 131, भारती उप महादीप देक्षन अमेरिका के उतर पूर्वी भाग और उतरी अस्ट्रेलिया में पाया जाता है, तो राइट आंसर अप्सन नहीं हो जाएगा, ओसन कट बंधी, मानसून, जलवाई, अगला कोशन कोशन नमबर 132 है दोस्तों, सलाल पन बिजली परियोजना किस नदी पर इस्ट है, तो राइट आंसर हो जाएगा, ओप्सन C, चिनाब नदी पर है दोस्तों, ब्यास परियोजना ब्यास नदी पर है, रंजीत सागरबांध रावी नदी पर है, सलाल बिजली परियोजना चि किसेक के कारण स्वित कल के दोरान वर्षा होती है तो right answer option भी हो जाएगा परस्च में बिच्छोब question number 134 है भारत में गिस्म कालिन मानसून के प्रवाह की सामान निजिसा निमनलिकेट में से कौन है तो right जवाब यहाँ पे आपको देना है तो right जवाब अपसंटी हो जाएगा दक्छिन परस्चिम से उत्तर पूर्विस का right answer हो जाएगा अगला question question number 135 है परस्चिमी बिच्छोब जिस कारण उत्तर परस्चिम भारत में बारिश होती है उसका उत्पत्ती स्थल है आपको बताना है तो right answer option C हो जाएगा जिसे रवी, खरीफ, जायर की फसल रिटू कहते हैं दुश्टो अगला question question number 137 है भारत की उचितम वार्शिक वर्षा कहां पर दर्च की गई है तो right answer option C हो जाएगा मासिन राम में खाले इसका सही जवाब बनेगा अगला question question number 138 है उस दिन को वर्षा दिन माना जाता जिस दिन वर्षा होती है तो right answer हो जाएगा धाई एमेम यहाँ पर right जवाब बनेगा दुश्टो अगला question question number 149 मिटी से सबंदित मरुस्थली मिटी के बारे में निमलिकित में से कौन सा कथन गलत है आपको बताना है तो right answer हो जाएगा option D यह नमी की मातरा को बरकरार रखता है अगला question question number 140 है सुस्क मर्दा जिसमें ठोस तथा चिद्र दोनों शामिल है का एक एकाई आयतन द्रब्य भार कहलाता है तो right answer option D हो जाएगा इन में से कोई नहीं next question माफ कीजेगा यहाँ पर इस question का right answer बनेगा option D इस थूल गहनत इसका right answer हो जाएगा दोस्तों अगला question question number 141 है एक संसाधन के रूप में मिट्टी के कटा और हार्ष को मिट्टी के समन्द में प्रमुक खत्रा माना जादा निमलिकित में से कौन सा विकल्प मिट्टी के समन्द का महात्मोर उपाए नहीं है तो right answer हो जाएगा option C बारिस के पानी में बहचाना इसका right answer हो जाएगा अगला question question number 142 है खादर और बांगर निमलिकित में से किस प्रकार की मिट्टी है most important question है दोस्तों आपकी परिच्छा की दिस्ट कॉंट से तो यहाँ पर इस question का right answer बनेगा option बी जलोड इसका सही जवाब हो जाएगा नदियों दोरा लाई गई मिट्टी के को जलोड मिट्टी कहते हैं इस मिट्टी में पोटास की बहुलता होती है लेकिन nitrogen, phosphorus, humus की कमी होती या भारत की सबसे उपजाव मिर्दा है दोस्तों पुराने जलोड मिट्टी को भांगर और नई जलोड मिट्टी को खादर कहा जाता है जलोड मिट्टी उरबरता की दिस्टी से धान गेहों मक्का, तिलहन, दलहन, आदिफसलों के लिए अच्छी मानी जाती है कोश्या नमबर 143 है भारत के कोई कोई छेतरों में लाल मिट्टी पाई जाती है मिट्टी के लाल रंग होने का मोके कारण क्या है इनमें से आपको बताना है तो राइट अंसर उप्शन C हो जाएगा फेरस ऑक्साइड की उपस्तिती कोश्या नमबर 144 है तेरा रोसा श्रब्द का तातपर है तो राइट अंसर हो जाएगा उपसन B लाल मिट्टी से है दोस्तों कोश्या नमबर 145 तेज हवाओं तोरा किस प्रकार की मिट्टी उड़कर आती है और जमा हो जाती है तो राइट अंसर अंसर अपसन D हो जाएगा बलुई मिट्टी इसका सही जवाब है कोश्या नमबर 146 है यहाँ पर आपको फिल करना है लहरदार भूमी और रेतिली मिट्टी की सिचाई के लिए उप्रिउक्त बिधी है तो राइट अंसर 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 हो जाएगा फवारा इसका राइट अंसर बनेगा कोश्या नमबर 147 है निव्लिकित मैं से किस राजी में काली मिट्टी पाई जाती है तो राइट अंसर बनेगा यहाँ पर दोस्तों इस कोश्या अंसर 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 हो जाया है अबहर नामक जिल भारत की सबसे बड़ी अंतरदुसी लवडी आदरभूमी है या राजस्थान राज में इससे जिल है कोश्चान नमबर अगला है वन वन जीव वन अस्पतियों से समांधिर कोश्चान नमबर 150 सागाउन के जंगल भारत के नम लिखित में से किस राज़ी में पाई जाते है तो राइट आंसर यहाँ पे आपको देना है दोस्तों दिये गए ऑप्संस में से तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्सं भी मध्य प्रदेश सागाउन भारत और दक्षुन पूर्व एसिया के सबसे महात्मूर लकडी के पेड़ों में से एक है भारत में सागाउन के जंगल मध्य प्रदेश महाराष्ट का नाटक तमिलनाट के रल आनप्रदेश में है सगोन की लकडी पण पाती जंगलों में पाई जाती है तो दोस्तों यदि आपको class पसंद आ रही तो class को स्वादा स्वाइड लाइक और शेर करते रही है अपना support बनाया रखियो दोस्तों दोस्तों आज की इस class में बस इतना ही मिलते हैं नेक्स्स क्लास में तब तक लिए नमस्कार चाहिन धन्वाद